गूड मारिंग बच्चो आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग केमिस्ट्री पर बात करेंगे केमिस्ट्री के जिन टॉपिक्स को लेकर चलेंगे उनका संब्धन हमारे डे-to-day लाइब से है देखिए हम लोग इस वीडियो सेशन में केमिस्ट्री पर जो बात करने जा रहे हैं वो किसी मेडिकल और इनिलियरिंग लिए नहीं है इसका मतलब इसका संबंध जो है वो जिनरल कमप्टीशन से है और जिनरल कमप्टीशन में जो केमिस्ट्री से रिलेटर जो सवाल आते हैं वो हमारे डेली लाइफ से रिलेटर होते हैं तो आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग क्या पले बात करेंगे पर इस चीज को देखा जाएं आज की इस वीडियो सेशन में सबसे पहले हम लोग कुछ एप्लिकेशन आधारी चीजों को देखेंगे किन-किन चीजों का क्या क्या एप्लिकेशन है हमारे डेली लाइफ मे तो पहला हमारा जो synopsis होगा हना synopsis में हम लोग क्या लेके चल रहे हैं तो synopsis में हम लोग लेके चल रहे हैं कि पहला हम लोग application best चीजों को देखेंगे किसका परियोग क्या क्या है किसका परियोग हम कहां कहां पर करते हैं चलिए और जो दूसरा जो इसका जो यूज होगा सिनॉपसी इसके तार पर जो हम लोग ले के चलेंगे वो कुछ फैक्स को लेके चलेंगे जो कि important facts होंगे ठीक ना इसमें सबसे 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 ज़्यादा सबसे भारी सबसे कम भारी मतलब यह लाइटेस्ट आप ऐसे कल लिए निकि सबसे वाली बात लेके चलेंगे हम लोग यह टॉपिक को जब स्टार्ट करेंगे तो आपको यह बात समझ में आ जाएगा तो चलिए आज की इस वीडियो सेशन में पहले हम लोग कुछ एप्लिकेशन को देखते हैं किसके एप्लिकेश जल में दो प्रकार की कठोरता पाई जाती है एक होता है टेंपरोरी और एक होता पर्मानेंट कि जल की अस्थाई कठोरता को दूर करने के लिए को दूर करने के लिए पोटासियम कोलोराइड का प्रियुक किया जाता है यह बहुत इंपोर्टन बात है दिखिए जो जनरल साइंस में जो केमिस्टरी से सवाल आते हैं वो हमारे डेली लाइफ से रिलेटेट सवाल होते हैं हमारे डेली लाइफ में ने केमिस्टरी का बहुत ज्यादा एप्लिकेशन से बहुत ज्यादा यूज है जगा जगा हर कदम पर केमिस्टरी से रिलेटेट चीजों का यूज किया जाता है chemistry के बगार हम लोग अपने daily life को ना imagine नहीं कर सकते हैं हमारा सवाल भी जो competition में जो ssc, railway या इसके अधारित जो भी exams होते हैं ठीक ना इसमें जो chemistry से जो अधारित सवाल होते हैं वो बहुत ही simple होते हैं और उनका संबंद जो होता है वो हमारे daily life से जुड़ा हुआ होता है तो चलिए पानी के अस्थाई कठोड़ता के बारे में हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो जल की अस्थाई कठोड़ता होती है ठीक ना इसको दूर करने के लिए हम लोग क्या इस्तबाल करते हैं पोटासिम को लोग यह बहुत इंपोर्टन बात है कुछ और इंपोर्टन बातों को हम लोग आगे देख देखते हैं चलिए देखिए कुछ जो चीजों को हम लोग पोईजन को रूप में देखते हैं लेकिन उनका हमारे डेली लाइक में जब अजस्ती उज़ है ठीक ना जैसे के देखे कॉपर सल्फिट हम आगे बात को बढ़ाते हैं कॉपर सल्फिट क्या है एक पोईजन है एक जहर है ठीक ना अगे चलते हैं जींक फॉस्फाइट यह भी क्या एक जहर है ठीक ना जिसका इस्तमाल किया जाता है चुहा के विस्क के रूप में यह सब हम लोग क्या देख रहे हैं यह चीज़ों का अप्लिकेशन देख रहे हैं इनके क्या-क्या परियोग है ठीक ना हम लोग हमारा जो पूरा जो वीडियो सेशन है वो परियोग पराधारित है तो कॉपर सलफियट एक जहर है जिसका परियोग किया जाता है कितारूनासर की रूप में Piposphite भी जहर है जिसका परियोग किया जाता है चुहा के विस्क रूप में थिनका रोप में हम लोग को आगे द civilian जाते है प इसका प्रियुग किया जाता है सोने चांदी अना गोल्ड और सिलवर सोने चांदी के ठीक ना बिधुत लेपन में इसका प्रियुग किया जाता है तो हम क्या देक यहां देखिए यह हमारे three powerful poisons के बारे में बात कहा गया, कहने के लिए तो poison है, copper sulphate एक poison है, इसका इस्तमाल होता है किटानू नासक के तौर पर, चलिए, zinc phosphate, चुहा के विस के उरुप में इसका प्रियुक किया जाता है, zinc phosphate का, और potassium cyanide जो की एक powerful जहर है, लेकिन हमारे daily life में इसका क्या यूज है, तो sony चांदी के electroplating में, विदुतलेपन में इसका यूज होता है, चलिए, हम लोग बात को, हम लोग आगे की ओर देखते हैं, कुछ और important देखते हैं, और important बाते क्या-क्या है, देखिए, हमारा जो स्वेत जो phosphorus है, ठीक ना, इसको white phosphorus भी काते हैं, ठीक ना, स्वेत phosphorus का किया जाता है, आतिसबाजी में, ठीक ना, जो firecrackers होते हैं, आतिसबाजी में, इसका प्रियोग किया जाता है, आतिसबाजी वाले समानों में, इसका प्रियोग किया जाता है, किसका? स्वेत phosphorus का, यह बहुत important है, स्वेत phosphorus इतना active होता है, कि हवा में खुद बखुद जल जा देखिए दिया सलाई मैच बॉक्स के उपर जो लगा रहाता है वो रिड़ फास्पोरस होता है और आतिस बाजी वाले मैटेरियल में जो फास्पोरस डाला जाता है तो स्विध फास्पोरस होता है चलिए हम आगे बाद को बढ़ाते हैं देखें पोटासियम ब्रोमाइड हमा बावा के रूप में पोटासियम ब्रोमाइड का प्रियूग होता है यह सारे अप्लिकेशन बहुत इंपोर्टेंट है चलिए इसके बाद हम आगे देखते हैं देखिए ब्रोमीन के यह जो है जो ब्रोमीन के कंपाउंड है ठीक ना कंपाउंड सब्रोमीन आप ऐसे समझें इसका प्रियूग हम किस रूप में करते हैं तो पीडा नासी है ना पेन कीलर इसका इस्तमाल करते हैं हम किस रूप में हैं पेन कीलर की रूप में हैं इसको हिंदी में कहें तो पीडा नासी जो पीडा को खतम कर दे चलिए तो ब्रोमीन के कंपाउंड का इस्तमाल होता है प एहालों में जोुलियुम गैस का इस्तेमाल होता है और चली था करेंपने हिलियम गैस का जो यूज होता है हिलियम गैस का परियुग होता है तो प्लेन के टायर प्लेन के टायर यह हो ठीक ना बैलून को ठीक ना बैलून में हवा भरने के लिए बैलून में भरने में ठीक ना इसका परियुग होता है हिलियम गैस का परियुग का होता है बहुत इंपो करते हैं चलिंड बात को हम लोग आगे दिखते हैं यि जो ऑर बालोन की आलावा इसके खोल ब्रती है यह क्रितीम स्वसन के लिए overs स्व लिए ठीक ना ऑक्सीजन ऑक्सीजन है यहों हीलियम स्वास्ट के मिसरन को प्रियो Shock करते हैं ०भिए यह जो हीलियम गैस है न और जो। एसलिण Two白 chain में ने इसका बहु ज़ादा इस्तमाल होता है इतने भी हम ख्रिधिम सांस वाले जो शिलिंडर राते इसमें कौन से गैस भरे होते हैं तो ऑक्सीजन और हिलियम गैस का मिसरन होता है चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं कुछ इंपोर्टन और भी कुछ इंपोर्टन बाति हैं चलिए द ऐखिए चमकने वाले विग्यापनमे छो चमकने वाले विग्यापन में किसका प्रियोग होता है अच्छा निएन लेंप का प्रियोग होता है नियोन लैंप का परियोग हवाई अड़ो पर ठीक ना हवाई अड़ो पर हवाई अड़ो पर पाइलट्स को संकेत देने में इस्तिमाल किया जाता है संकेत देने में परियोग किया जाता है चलिए नियोन का पर एक बार देख लेते हैं नियोन गैस का परियोग कहां पर होता है तो नियोन जो लैम्प है यह बहुत इंपोर्टन बात है पर इस चीज को समझा जाए जो neon lamp है इसका प्रियोग हम हावाई अड़ो पर करते हैं पाइलोट्स को संक्य देने के लिए क्योंकि जो neon lamp है ये कुहरा में भी दिखाई देता है ठीक ना चलिए इसी तरह चमकने वाले विग्यापन में किसका इस्तमाल होता है नियोन का इस्तमाल होता है हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं कुछ और important बाते हैं देखिए redon redon का प्रियोग कहां पर करते हैं redon का प्रियोग जो होता है ठीक ना वो cancer की चिकित्सा में किया जाता है cancer की चिकित्सा में किया जाता है चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे दिखते हैं दिखिए निक्स्ट हमारी बात क्या है कैल्सियम फॉस्फिट हमार अगला जो वन लाइनर क्या है दिखिएगा कैल्सियम फॉस्फिट का प्रियोग हना तूथ पेस्ट में होता है ठीक हना कैल्सियम फॉस्फिट का लोग तोथ स्रेक्स में किया जाता है चलिए यह सारे इंप्रेक्टेंट बात यह हम यह बात कर अगे लेकर चलते हैं दखें दोना टीने इसका प्रियोग हब रेकिर जिए है तो हमारे रक्त परिवहन में हमारे जो ब्लड सेक्रेटरी सिस्टम है रक्त परिवहन में आप ऐसा समझे हमारा जो रक्त परिवहन क्या कहना है sodium 24 का use कहा होता है यह बहुत important बात है देखिए sodium जो 24 है इसका use होता है हमारा blood security system में यह दिकाई पर blood clotting हो जाता है blood जम जाता है तो इसका पता लगाने में sodium 24 का हम लोग इस्तवाल करते हैं चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते cobalt 60 बहुत important ही यह है यह बहुत important isotope बे cobalt 60 cobalt 60 का परियोग होता है cancer के इलाज में और किस vitamin में बहुत important बात है हना कि किस vitamin में cobalt 60 पाया जाता है तो cobalt sorry cobalt धातू पाया जाता है तो यह vitamin b12 beitamin b12 में cobalt पाया यह बहुत important बात है ठीक है ना तो cancer के इलाज में कोबाल्ट 60 का यूज होता है चलिए हम लोग आगे दिखते हैं iodine अब हमारा next isotope जो है यह आईोडीन 31 अब इसका परियुग हम कहां करते हैं तो देखे अब आईोडीन होगा जैरसी बात है कि इसका समबन्द थाइराइड से होगा तो थाइराइड समबन्दी रोग और brain tumor के इलाज में ठीक ना थाइराइड थाइराइड समबन्दी बीमारी समबन्दी बीमारी ठ इसका परियुग होता है brain tumor के इलाज में इसका परियुग होता है किसका आयोडीन 31 का यह बहुत इंपोर्टन बात है चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं चलिए आरसेनिक 131 हमारा अगला जो चीज है वो क्या है आरसेनिक 131 इसका यूज हम कहां करते तो तो जो जो इसकिन डिजीज होता है उसके इलाज में ना आरसेनिक 131 का परियुकिया जाता है फिर आरसेनिक 74 चलिए आरसेनिक 74 का इस्तमाल किस संबंदित है तो tumor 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 से संबंदित जो इलाज होते हैं थोड़ा इसको ध्यान से देखा जाए tumor से जो संबंदित इलाज होते हैं उस तो यह हमारे प्रमुक आइसो टोप्स हैं जिसका हम लोग जिसका प्रियोग हम लोग अपने डिली लाइफ में करते हैं देखिए अब जैसे कि आर्सेनिक आर्सेनिक तो वैसे है पॉयजन है लेकिन इसका जो आइसोटोप है 131 इसका इस्तमाल होता है तोचा सम्मंदी रुपकी इलाज में अगर आप इसके इलाज करवाते हैं तो उसमें आर्सेनिक 131 का यूज होता है चलिए इसी प्रकारे आर्स कैंसर के जांच में होता है चलिए हम लोग कुछ और एप्लिकेशन की बारे में बात करते हैं कुछ हमारे और एप्लिकेशन से देखिए हमारा अगला है जर्मेनियम हम लोग आगे बढ़ते हैं जर्मेनियम ऑक्साइड जर्मेनियम ऑक्साइड का जो परियुग होता है ठीक या मॉक्साइड का चलिए इसके बाद हम लोग आगे बात को लेके चलते कुछ एफलिकेशन और मौजूद है हमारे पास देखिए जो मिट्टी में एसीड रेन के प्रभाव को खतम करने के लिए फार्मर्स क्या यूज करते हैं ठीक ना देखिए उसमें एक बहुत इंपोर्टेंट है सिलेक्ड लाइम ठीक ना सिलेक्ड लाइम का इस्तमाल होता है अना बुझा चूना आप ऐसे समझेए सिलेक्ड लाइम सिलेक्ड लाइम का प्रियोग होता है जिसको आम लोग बुझा चूना भी कहते हैं ठीक ना बुझा चूना ठीक ना का प्रियोग किया जाता है मिट्टी में मिट्टी में ठीक ना चलिए Acid Rain Acid Rain के परभाव को कम करने में परभाव को कम करने में ठीक ना किसका प्रयूग किया जाता है Select Line का चलिए इसी प्रकार थ्वड़ा ध्यान से सुना जाए इसको ठीक ना देखिए जिपसम का परियोग किया जाता है यदी देखिए यदी मिटी में यदी चार बढ़ गया है चारत्व ठीक ना जिपसम का परियोग किसमे होता है देखिए AC drain के प्रभाव को खतम करने के लिए अगर किसी मिट्टी में AC drain ज़्यादा प्रभाव हो गया है तो वो कुरॉप बढ़िया नहीं होगा तो मिट्टी से AC drain के प्रभाव को खतम करने के लिए हम लगी इस्तवाल करते select line का जबकि जीपसम का प्रियुग होता है अगर मिट्टी में अगर छार की मात्रा बढ़ गई है तो छारत्व को कम करने के लिए ठीक ना जीपसम का प्रियुग किया जाता है ठीक ना मिट्टी में मिट्टी में छारत्व घटाने में ठीक ना मिट्टी में छारत्रों को घटाने में इसका प्रिव किया जाता है चलिए तो बच्चों यह important applications हैं जिसका संबन्ध हमारे competitive exam से हैं चलिए अब हम लोग बात करेंगे अब हमारा जो synopsis में हम लोग दूसरा जो चीज लेके चले हैं कि सबसे maximum minimum हम इन चीजों के बारे म में बात करेंगे यह भी बहुत important है examination दृष्ट कोन से इससे काफी प्रसनाते हैं ठीक है चलिए इसका भी कुछ important हम लोग पहलू देख लेते हैं जो कि सबसे से related है यह बहुत important है आग आने वाले exams के लिए बहुत काम करने वाले हैं देखिए जो सबसे भारी धातु सबसे भ सबसे हलकी धातु कौन है सबसे हलकी जो धातु है वह है आपका lithium देखिए थोड़ा ध्यान दिया जाए सबसे भारी धातु में आता है नाम uranium का सबसे जो हलकी धातु है उसमें नाम आता है lithium का lithium सबसे हलकी धातु है जबकि सबसे हलका जो तत्व है या सबसे हलका धातु अधातु काली जी आठम्स तत्व काली जी ठीक का वाल Ho present Kon Destroyer अर treaty जो यह सबसे जो हलकी जो अधातु होती ए you have to cry शान्च ॉरैνियम का प्रियू करते हैं दम्लक बात को आगे देखते हैं अगर अधातू जो है थोस रूप में अगर है तो वो सबसे भारी जो है आपका क्या चीज है रेडाउन है देखिए सबसे जो भारी गैस वो रेडाउन है और सबसे भारी जो ठोस अधातू है यह आपका एस्टैटिन है यह आपका एस्टैटिन है एस्टैटिन ठीकर ना जिसको हम लोग 80 से दिखलाते हैं चलिए यह तो बहुत इंपोर्टेंट है आप ऐस समझे पोलोनियम आप ऐसे समझे पोलोनियम जो है यह मानो निर्मित सबसे पहला एलीमेंट है पोलोनियम के बारे में क्या का गया है कि पोलोनियम पोलोनियम जो की फॉस्ट आप ऐसे समझे फॉस्ट यह मैनमेड यह फॉस्ट मैनमेड एलीमेंट है पोलोनियम मानो दवारा निर्मित सबसे जो पाला तत्व है वो है पोलोनियम, आईस के सबसे अधिक समस्थानिक भी है, हना, सबसे अधिक समस्थानिक किस के हैं, पोलोनियम के, 27, सबसे अधिक, आप समझे कि आईसो टोप्स, मतलब समस्थानिक किस के हैं, तो पोलोनियम के हैं, 27 जिनकी संख्या है, 27 तो पोलोनियम के बारे में दो बात इंपोर्टेंट है आपके एक्जामने संदृष्टि कुन से पोलोनियम के बारे में तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि मानो द्वारा निर्मीत जो सबसे पहला जो इलिमेंट है वो पोलोनियम है दूसरा बात आप ये जान लीजिए कि सबसे अधिक जो आईसोटोप की संख्या किसकी है तो पोलोनियम की है चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे कैरी करते हैं जो कि बहुत important होगा दिखिए earth crust में सबसे अधिक पाया जाने वाला भूपरपटी आप इसको हिंदी में कहिए तो भूपरपटी और इंगलीस में कहिए तो earth crust earth crust ठीक ना में पाया जाने वाला में पाया स्वरी पाया जाने वाला मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम मात्रा में सरवाधिक पाया जाने वाला आप इसको ऐसे समझे सरवाधिक पाया जाने वाला धातु का नाम क्या है सबसे अधिक कौन सा धातू पाया जाता है तो अल्मुनियम सबसे जाधा Earth Crust में यदि कोई धातू अगर है तो सबसे जाधा है अल्मुनियम ये बहुत important बात है हलाकि सबसे ज्याधा Oxygen होता है लेकिन चोकि Oxygen धातू नहीं है तो अगर सबसे अगर ज़्यादा धातु पूछे तो इसका एंसर एलिमूनियम होना चाहिए चलिए वायूमंडल में आप ऐसे समझेए अब हमारा अगला बात है वायूमंडल में सबसे अधिक ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व क्या है भाई तो वो नेट्रोजन है ठीक ना गरुछे वायूमंडल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है और मानो शरीर में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कॉन सा है तो ऑक्सीज़न है मानों शरीर में सबसे ज़्यादा क्या मिलता है तो अक्सिजन मिलता यह बहुत इंपॉर्टेंट यह सारी जो बाते है ना आपके एक्जाम्स के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है चलिए अब हम आगे बात को देखते हैं सबसे कठोर धातू कौन सा है और सबसे कठोर सबी पढरतों में सबी चाहे वो धातूँ और धातू हो सबी पढारतों में सबसे कठोर क्या है भाइँ क्यों धातू के बात करते तो प्लैटीनम लेकør सभी ժ veggie खिया है तो डायमंड यहना हीरा जो सबसे कठोर है वह हीरा क reference ब्लैटीनम है नहीं है जाने वाला सबसे अधिक तत्व कौन सा है ठीक ना ब्रमांड में यदि हम बात करते हैं वायु मंदल में तो नैट्रोजन है देखिए वायु मंदल के बारे में बात करें तो वायु मंदल में सबसे अधिक क्या पाए जाता है नैट्रोजन पाए जाता है human body में सबसे तक क्या पाया जाता है अगर हम बात करते हैं भूपरपटी में earth crust आप ऐसे समझें earth crust में सबसे अदिक क्या पाया जाता है सबसे अधिक पाया जाता है oxygen थोड़ा इसको समझा जाए इसके बाद आता है silicon और इसके बाद आता है आपका aluminium ये देखे करम देख लिया जाए earth crust भूपरपटी आप इसको हिंडी में कहिए तो भूपरपटी भूपरपटी में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है आप ऐसे समझें oxygen पाया जाता है इसके बाद सिल्कॉन पाया जाता है इसके बाद aluminium पाया जाता है लेकिन aluminium क्या है धातू है हना जबकि oxygen धातू नहीं है अब ब्रहमांड के बारे में बात करते हैं कि ब्रहमांड में सबसे अधिक पाया जाने वाला जो तत्व है वो आपका है हाइड्रोजन ब्रहमांड में सबसे ज़्यादा क्या मिलता है हाइड्रोजन मिलता है तो बच्चों यह बहुत इंपोर्टेंट यह सीरीज है आपके सभ इससा पूछी जाती है देखिए है सबसे अधिक क्रिया सील जो मेटल है जो सबसे आदिक क्रियासील जो मेटल है धात्रूब है वह है raising का सीजीं म 152 सबसे अधिक जो आगे वायू मंडल में सबसी अधिक पाया जाने वाला चलिए इनाट गैस या क्रिये गैस उसको आप कहले अक्रिये गैस अथवा इनाट गैस वो कौन सा है भाई आरगन ठीक ना इनाट गैस कौन सा है तो वो आरगन है जो कि वायू मंडल में सबसी अधिक पाया जाता है एक इनाट गैस है और इनाट गैस में सबस्यदिक आरगन पाया जाता है चलिए हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं दिखे सबस्यदिक विद्धुत रिनात्मक एलेक्ट्रो निगेटिव आप ऐसे समझे अना सरवाधिक विद्धुत रिनात्मक सरवाधिक जो विद्धुत रिनात्मक है विद्धुत रिनात्मक जो है वो आपका क्या है फ्लोरीन है अना मोस्ट यह एलेक्ट्रो निगेटिव है वो है फ्लोरीन है असरवाधिक विद्धुत धनात्मक चलिए सरवाधिक विद्धुत धनात्मक कौन है चलिए थोड़ा इस इसका नाम है फ्रेंसियम, इसका नाम है फ्रेंसियम, फ्रेंसियम सबसे अधिक बिद्धु धनात्मक है और फोलरीन सबसे अधिक बिद्धु धनात्मक है, चलिए, सरवाधिक चालक, अगर कहें कि सरवाधिक बिद्धु चालक, सबसे ज़्यादा, सरवाधिक बिद्धु चा चलिए हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं देखिए विद्धूत का सबसे अच्छा सुचालक अधातु अधातु एक चोली बैड कंड़क्टर होते हैं लेकिन अगर कहा जाए कि विद्धूत का सबसे अच्छा सुचालक अधातु कौन सा है तो वो है ग्रेफाइट नहीं व हम लोग बात को आगे ले के चलते हैं, विध्भुत का सबसे अच्छा गी शुचालक क्या अधात हुआ अधात हुआ, होते हैं लेकिन यदि कोई गुड कंड़क्टर है सबसे अच्छा तो वह है ग्रेफाइट वह है वह है ग्रेफाइट चलिए हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं कि हीलियम का सबसे कम बॉयलिंग पॉयंट अगर टंगस्टन का सबसे अधिक बॉयलिंग पॉयंट होता है सरवादिक बॉयलिंग पॉयंट किसका होता है अना सरवादिक जो बॉयलिंग पॉयंट किसका होता है तो टंगस्टन का आप ऐसे समझें और सबसे कम बॉयलिंग पॉयंट सबसे कम बॉयलिंग पॉयंट वाले कौन होते हैं तो हीलियम होता है ठीक ना सबसे क सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है तो हीलियम का होता है चलिए हम आगे बाद को बढ़ाते हैं सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट किसका होता है सबसे कम जो मेल्टिंग पॉइंट होता है ये मरकरी का होता है मरकरी एक धातू है जो कि liquid estate में होता है ठीक ना ये एक धातू है जो कि किस स्टेट में पाए जाता है धातू तो में ठोस में होते हैं लिकिन ये कैसा धातू है जो कि लिक्यूड एस्टेट में मिलता है तो बच्चों आज के इस वीडियो सेशन में बात इतना ही रहा इसमें हम लोगोंने दो चीजों के बारे में ज्यादा फोकस किया पाले तो हम लोगोंने कुछ एप्लिकेशन को देखा जो कि एक exactement संद्रिश्टि कोन से बहुत इंपॉर्टेट है दूसरा कि कि हम लोगोंने देखा और भी इंट्रेस्टिंग वीडियोज मिलने वाले हैं, आप इस चैनल से जुड़े रहें, यदि आप नए हैं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब कर ले, थैंक यू वेरी मच्छ.